जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल maakalimaadurgashaktisamwad में स्वागत है। मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय ये है कि हमें अपने घर में झाड़ू किस प्रकार रखनी चाहिए और क्या नियम होते हैं झाड़ू रखने से, और झाड़ू किस किस प्रकार से हमारे घर में हमें लाभ भी दे सकती है और हानि भी दे सकती है। तो उसी से संबंधित ये वीडियो है, तो आप वीडियो को ध्यान से सुनिएगा। देखिए मित्रों, झाड़ू एक सामान्य वस्तु है, बहुत ही छोटी और सामान्य सी चीज़ है, लेकिन हमारे जीवन में झाड़ू का एक महत्वपूर्ण योगदान होता है, क्योंकि हमारे घर की जो गंदगी होती है उसको साफ करने का कार्य झाड़ू ही करती है। और इसीलिए झाड़ू में माँ लक्ष्मी का वास माना जाता है, यानी माँ लक्ष्मी का वास होता है झाड़ू में। और इसलिए आपने देखा होगा छोटी दीपावली को या धनतेरस के दिन लोग झाड़ू खरीद कर लाते हैं, क्योंकि वो ये मान्यता रखते हैं कि जब हम झाड़ू अपने घर में लाते हैं तो माँ लक्ष्मी का वास हमारे घर में होता है। तो ऐसी परिस्थिति में झाड़ू एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ हमारे लिए बन जाती है। जो लोग झाड़ू का अपमान करते हैं तो उनके घर में दरिद्रता आती है, यानी उनके घर में लक्ष्मी का वास नहीं रहता है। इसलिए झाड़ू को कभी भी हमें ठोकर नहीं मारनी चाहिए। कुछ लोग देखते हैं झाड़ू को पैर से सरकाते हैं या पैर से इधर उधर करते हैं, तो ऐसा नहीं करना है। झाड़ू को कभी ठोकर नहीं मारी जाती है, ना ही झाड़ू के ऊपर पैर रखा जाता है। कभी ध्यान गलती से भी अगर झाड़ू पर पैर लग जाता है तो उसको नमस्कार किया जाता है, उससे क्षमा मांगी जाती है। जहाँ पर साफ़ सफाई रहती है वहाँ पर माँ लक्ष्मी का वास होता है, और जहाँ पर गंदगी रहती है वहाँ पर आह लक्ष्मी का वास होता है। जो माँ की बड़ी बहन है माँ लक्ष्मी की, आह लक्ष्मी, वो गंदगी में रहना पसंद करती है और माँ लक्ष्मी साफ सुथरे में और स्वच्छता में रहना पसंद करती हैं। तो इसीलिए झाड़ू को माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। <clears throat> जिनके घर में जाले लगे होते हैं, जिनके घर में गंदगी रहती है, झूठे बर्तन रहते हैं, फटे कपड़े इधर उधर बिखरे रहते हैं, उनके घर में माँ लक्ष्मी कभी निवास नहीं करती हैं। इसलिए अपने घर में सफाई रखें, जाले ना लगने दें। जाले लगने से भी माँ लक्ष्मी का वास घर में नहीं रहता है। साथ ही अगर आपके घर में झाड़ू है तो झाड़ू को आपको कभी खड़ी नहीं रखना है, कभी भी झाड़ू को खड़ी ना रखें। अगर आप झाड़ू को खड़ी करके रखते हैं तो आपके घर में लड़ाइयाँ होती हैं, कलेश उत्पन्न होता है। तो ऐसी परिस्थिति में झाड़ू को कभी खड़ा ना रखें। और जो लोग झाड़ू को खड़ा करके रखते हैं, झाड़ू उनको श्राप देती है। ऐसा मान्यता है कि वो आपको श्राप देती है और झाड़ू रोती है। हमारी जो सामान्य भाषा में हमारी माताजी जो हमें कहा करती थी, वो हमेशा यही कहती थी कि झाड़ू खड़ा मत रखो, झाड़ू रोती है और रोती है तो तुम्हें श्राप देती है।
तो इसलिए झाड़ू को कभी खड़ा नहीं रखना चाहिए। साथ ही झाड़ू जो हमारे घर में होती है वो हमारी दरिद्रता को साफ़ करती है। यानी जो लोग गरीब लोग हैं, जैसे जिनके घर में दरिद्रता ज़्यादा है, पैसे की कमी रहती है, तो उनके लिए ये उपाय है, अगर वो किसी मंदिर में साफ़ सफाई करते हैं, यानी मंदिर में झाड़ू लगाने का कार्य अगर वो पकड़ लेते हैं, रोज़ नियम पकड़ ले कि हमें मंदिर में जा कर के झाड़ू लगानी है और झाड़ू भी अपनी ही ले जानी है, यानी अपनी झाड़ू नई झाड़ू लेकर जाएं और उस झाड़ू को उस मंदिर में रख दें और रोज़ जाकर उसी झाड़ू से अगर वो मंदिर में झाड़ू लगाते हैं तो उनके जो दरिद्रता है जीवन में से चली जाती है, गरीबी उनके जीवन से दूर हो जाती है। तो बहुत ही अचूक उपाय है, अगर जिनके साथ भी ये परिस्थिति है इसको आजमाएं। माँ शीतला के हाथ में झाड़ू है, आप सभी जानते हैं, और माँ शीतला का <clears throat> अस्त्र भी झाड़ू है। तो ऐसी परिस्थिति में झाड़ू का हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान होता है। अब ये बात आती है कि झाड़ू को हमें किस प्रकार रखना चाहिए। हमें झाड़ू को हमेशा ऐसे स्थान पर रखना चाहिए जहाँ पर किसी भी अन्य व्यक्ति की नज़र उस पर ना पड़े। झाड़ू आपकी छुपी हुई होनी चाहिए, वो किसी के नज़र में नहीं आनी चाहिए। साथ ही सूर्यास्त के समय हमें कभी भी झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। जब दिन और रात मिल रहे होते हैं उस समय पर घर में झाड़ू नहीं लगाई जाती है। जो लोग झाड़ू लगाते हैं ऐसे समय पर, क्योंकि वो जो समय होता है वो माँ लक्ष्मी के भ्रमण का समय होता है, तो उस समय पर झाड़ू नहीं लगानी चाहिए। झाड़ू को कभी जलाना भी नहीं चाहिए। जैसे कि आप जानते हैं, अगर आप झाड़ू को जलाते हैं तो झाड़ू का श्राप लगता है, माँ लक्ष्मी रुष्ट होती है। तो ऐसी परिस्थिति में झाड़ू को कभी जलाना नहीं चाहिए। झाड़ू को कभी गीला नहीं रखना चाहिए। अगर आपकी झाड़ू गीली हो गई है तो झाड़ू को सुखा करके एक नियत स्थान पर रखें। ज़्यादा पुरानी झाड़ू का भी प्रयोग आपको नहीं करना चाहिए। जब ज़्यादा समय हो जाता है तो ज़्यादा समय के बाद झाड़ू को बदल देना चाहिए और अपनी झाड़ू को किसी को नहीं देना चाहिए, ये भी आप ध्यान रखें। कुछ लोग झाड़ू अगर आपकी मांग के ले जाते हैं तो झाड़ू को कभी भी किसी को नहीं देना चाहिए। अपनी झाड़ू अपने घर के लिए ही प्रयोग करना चाहिए मित्रों। तो ये छोटी सी बातें थी जो मैंने आपको बताई हैं। आशा करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। माँ भगवती से यही प्रार्थना करती हूँ कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे। आपसे फिर मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।